तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस pickstox फैमिली में। और आज के इस नई वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं कि हमने जो है बैंक निफ्टी के अंदर 1500 से ज़्यादा पॉइंट किस तरीके से कवर करे थे, ठीक है, और उसके पीछे की जो स्ट्रेटजी थी क्या थी, ठीक है, वो सब चीज़ें मैं आपके साथ में शेयर करने वाला हूं। और आप जो है किस इस तरीके के जो बड़े-बड़े ट्रेड्स होते हैं, ये जो बड़े-बड़े जैकपॉट होते हैं, उनको आप जो है किस तरीके से ले सकते हैं, या अगर ले लेते हैं तो उनको जो है किस तरीके से आप जो है होल्ड कर सकते हैं, ठीक है। तो बने रहिए मेरे साथ। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि यहाँ पे जो है प्राइस एक्शन के साथ साथ में मैं आपको जो अगर आप नए ट्रेडर हो तो आपके लिए बहुत कुछ यहाँ पे लाता रहता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम देखते हैं कि क्या चीज़ थी और क्या मॉर्निंग के टाइम पे ये सब चीज़ें मैंने अपडेट कर दी थी। जो हमारा फ्री वाला टेलीग्राम चैनल है उसके अंदर मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ मैं आपको दिखाऊंगा कि हमने जो है 1500 से भी ज़्यादा पॉइंट हमने कवर करे थे, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हो जो चालीस पाँच सौ का सी ई है उसको मैं अगर आपको जाके दिखाता हूँ, ठीक है, तो उसके अंदर आप लो देखो, ठीक है, इसके अंदर लो आप देख सकते हो एक सौ बयासी रुपये, ठीक है, लेकिन ये हमने तीन सौ दस रुपये पे लिया था, ठीक है। यहाँ पे जो एक्टिवेशन था हमारा तीन सौ दस रुपये था, तो तीन सौ दस रुपये पे हमने ये जो है हमारा सी ई लिया था, ठीक है। उसके बाद में आप इसके अंदर मूवमेंट देखो ग्यारह सौ सत्तर रुपये, ठीक है, यानी कि जो ग्यारह सौ सत्तर रुपये है ये हाई लगा के आया था। और उसके बाद में जो हमारे सेकंड ट्रेड थे, ठीक है, ये देखो, ठीक है, ये हमने लिया था दो सौ पचहत्तर रुपये पे और ये जो है नौ सौ चौरासी रुपये लगा के है, ठीक है। यानी आप देख सकते हो कि ये जो इतने इतने बड़े बड़े दोनों जैकपॉट ट्रेड थे जो हमने कवर करे थे हम आज की इस ट्रेड के अंदर, ठीक है। तो ये सब चीज़ें मैंने टेलीग्राम के अंदर पहले से ही अपडेट कर दी थी। तो चलते हैं टेलीग्राम में और देखते हैं कि किस तरीके से ये सब चीज़ें मैंने जो है अपडेट करी थी, ठीक है। यहाँ पे देखो गुड मॉर्निंग का मैसेज मैंने भेजा, उसके बाद में मैंने बोला कि आज जो है बड़ा धमाका हो सकता है, ठीक है। ये सब चीज़ें मैंने पहले ही बता दी कि आज जो है बड़ा धमाका हो सकता है। उसके बाद में प्रीमियम मेंबर्स को मैंने यहाँ पे ट्रेड दिया था जो कि तीन सौ दस रुपये पे था पहला ट्रेड, और उसके बाद में जो दूसरा ट्रेड था, ठीक है, वो दो सौ पचहत्तर रुपये पे था। और यहाँ पे आप इसके रिजल्ट भी देख सकते हो, ठीक है। यानी जो पहले वाला जो पॉइंट ट्रेड है उसके अंदर लगभग हमको 805 पॉइंट मिले और दूसरा वाला जो ट्रेड था उसके अंदर हमको लगभग जो है 700 पॉइंट मिले थे, ठीक है। यानी कि कुल मिला के अगर हम बात करें तो हमने 1500 पॉइंट से भी ज़्यादा इसके अंदर लिए थे, ठीक है। तो आप किस तरीके से ये जो बड़े बड़े ट्रेड्स होते हैं उनको होल्ड कर सकते हैं, ठीक है, या ले सकते हैं, तो हम देख रहे हैं। सबसे पहले हम चलते हैं ट्रेडिंग व्यू के उस चार्ट के ऊपर।
अगर आपका शेयर मार्केट में डेली का लॉस होता है, बिना नॉलेज के आप अगर ट्रेड करते हो और अगर आपका लॉस हो जाता है, तो ये हमारा फ्री वाला टेलीग्राम चैनल है जिसके अंदर आप जुड़ सकते हो, जिसमें आप देख सकते हो हमारे जो ट्रेडर्स हैं, हमारे ट्रेडर्स यहाँ पे डेली का प्रॉफिट बुक करते हैं, ठीक है, यहाँ पे लॉस भी कवर करते हैं, तो आप भी इसके अंदर जुड़ के लॉस अपना कवर कर सकते हो, ठीक है।
तो हम आ चुके हैं ट्रेडिंग व्यू के इस वेबसाइट के ऊपर, जहाँ पे आपको चार्ट वगैरह देखने को मिल जाता है। तो हम देख लेते हैं कि किस तरीके का मूवमेंट जो है मॉर्निंग के टाइम पे हुआ था और उसके बाद में इतना बड़ा मूवमेंट, ठीक है, आप देखो कितना बड़ा मूवमेंट यहाँ पे हुआ है, ठीक है। ये बैंक निफ्टी का चार्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ जो कि हमने इसमें ट्रेड लिया था, ठीक है। हमने यहाँ पे ट्रेड लिया था लगभग, ठीक है, इसके आसपास, और उसके बाद में जो है इतना बड़ा मूवमेंट हमने कैच करा था, ठीक है। तो ये जो बड़े बड़े मूवमेंट होते हैं आप उनको किस तरीके से कैच कर सकते हैं, और मैं इस
वीडियो के अंदर आपको जो है सिंपल सिंपल चीज़ें बताने वाला हूँ और मैं इस चैनल के ऊपर भी आपको जो है सिर्फ और सिर्फ प्राइस एक्शन के ऊपर काम करने के लिए बोलता हूँ। जितने भी मेरे ट्रेडर्स हैं उनको मैं ये सब चीज़ बोलता हूँ कि आप जो है प्राइस एक्शन के ऊपर काम करो, इंडिकेटर्स के चक्करों में मत पड़ो। ज़्यादा इंडिकेटर्स आपको कुछ नहीं देते हैं, सिर्फ और सिर्फ आपको प्राइस एक्शन ही एक ऐसी चीज़ है जो कि मार्केट से पैसा बना के दे सकते हैं, ठीक है। बहुत ही सिंपल सिंपल स्टेप से आप जो है मार्केट से पैसा बना सकते हो। ऐसा कुछ नहीं है कि मार्केट से पैसा सारे कमा के आते हैं, बस आपको सही स्ट्रेटजी जो है सही समय पे यूज़ करनी आनी चाहिए, ठीक है। तो हुआ क्या, जब मॉर्निंग जब मॉर्निंग के टाइम पे यहाँ पे देखो, ठीक है, मॉर्निंग के टाइम पे मार्केट खुला तो उसके बाद में मार्केट जो है नीचे की तरफ गिरा था, ठीक है। अचानक गिरने के बाद में क्या हुआ कि यहाँ पे ये वाला जो लेवल है, यहाँ पे आप देख भी सकते हो, ये जो लाइन है, ठीक है, ये वाला जो लेवल जो मैंने मार्क करा है अभी, ये वाली लाइन, उसके ऊपर यहाँ पे क्या हुआ कि मार्केट ने यहाँ से बाउंस बैक किया। यहाँ पे जो लेवल था इस लेवल के ऊपर यहाँ से मार्केट ने सपोर्ट लिया, ठीक है, सपोर्ट लिया और सपोर्ट लेने के बाद में अचानक से क्या होता है कि यहाँ पे बाइंग प्रेशर आता है, ठीक है, खतरनाक बाइंग प्रेशर आता है। और यहाँ पे आप देख सकते हो वॉल्यूम की अगर मैं बात करूँ तो ये वाली, ठीक है, ये वाली आप देख सकते हो, इसके अंदर वॉल्यूम क्रिएट होती है, ठीक है। यहाँ पे अचानक से वॉल्यूम आती है, जनता आती है, ट्रेड करती है और उसके बाद में क्या होता है, बाइंग प्रेशर जनरेट होता है और उसके बाद में मार्केट जो सीधा ऊपर की तरफ निकल जाता है, ठीक है। तो हमारी जो एंट्री है वो यहाँ पे क्या होता है, ठीक है, जब अगर आपको पता होता है कि इस तरीके की कैंडल आपको जब भी मार्केट के अंदर दिखती है, ठीक है, जिसके अंदर क्या होता है मार्केट अगर मान लो कि बहुत ज़्यादा गिरा है और उसके बाद में इस तरीके की कैंडल आपको बनती हुई नजर आती है मार्केट के अंदर, जिसके अंदर आपको है बाइंग या बाइंग प्रेशर या फिर सेलिंग प्रेशर नजर आता है, ठीक है। मान लो कि अगर सेलिंग प्रेशर होता तो हम जो है क्या करते हैं इसके अंदर नीचे की तरफ जा सकते थे, लेकिन यहाँ पे बाइंग प्रेशर ज़्यादा था, बाउंस बैक होने की ज़्यादा यहाँ पे चांस था, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, मार्केट बड़ा बड़ा अचानक से बढ़ा, ठीक है। यहाँ पे ये वाली जो कैंडल है, यहाँ पे क्या हुआ कि इसके अंदर बाइंग प्रेशर आया और उसके बाद में यहाँ पे क्या हुआ, हमारा जो फर्स्ट टारगेट होता वो क्या हो गया, ठीक है। ये वाला जो ग्रीन वाली लाइन है, ठीक है, ये वाली लाइन इसके अंदर मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, ये हमारा फर्स्ट टारगेट हो जाता। अगर ये डन हो जाता, ठीक है, अगर ये डन हो जाता तो हम क्या सोचते कि हमारा जो एसएल है, ठीक है, उसको हम साथ साथ हमको ट्रेल करना है। एसएल देखो, ठीक है, इसके अंदर हमने जो एसएल रखा था वो सिर्फ और सिर्फ पच्चीस रुपये का एसएल था, ठीक है, सिर्फ पच्चीस रुपये का एसएल था और हम जो हमने जो है इसके अंदर पच्चीस रुपये में सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे इतना बड़ा जो है जैकपॉट ले लिया था, ठीक है। तो जो मेन चीज़ होती है वो ये होती है कि आपको जो है किस तरीके का मूवमेंट आपको समझ में आ रहा है, बस आपको समझना होता है कि मार्केट के अंदर चल क्या रहा है, ठीक है। आपको सबसे पहले आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ठीक है, ये देखो, इसको मैं थोड़ा सा ऊपर करके दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे क्या हुआ कि ये वाला जो लेवल था उसके बाद में मार्केट जो है ये वाले लेवल के ऊपर अगर सस्टेन हो जाता है, ठीक है, ये सब चीज़ें मैंने टेलीग्राम में पहले ही बोल दी थी, जो प्रीमियम मेंबर्स है उनको मैंने ये सब चीज़ें अपडेट कर दी थी कि यहाँ पे जो है देखो, ठीक है, ये वाला जो लेवल है इसके ऊपर अगर मार्केट सस्टेन होता है तो उसके बाद में ये जो ट्रेंड लाइन है इसको ये ब्रेक करेगा और उसके बाद में सीधा सा ऊपर की तरफ ये जा सकता है। अदरवाइज तो क्या हो सकता है, यहाँ से नीचे भी आ सकता था, लेकिन ये नीचे नहीं आया और मार्केट के अंदर स्ट्रेंथ होने की वजह से ये मार्केट ऊपर की तरफ मूव कर गया, ठीक है। और उसके बाद में क्या हुआ, ये एक और ट्रेंड लाइन थी, ठीक है, जो कि काफ़ी दिन से जो है बैंक निफ्टी यहाँ पे शो कर रहा था, ये बना रहा था। उसके बाद में यहाँ पे जो है मार्केट इस ट्रेंड लाइन को भी तोड़ देता है और उसको तोड़ने के बाद में यहाँ से फिर से क्या रहता है, यहाँ से इसी ट्रेंड लाइन का सपोर्ट बना के यहाँ से क्या होता है, मार्केट ऊपर की तरफ यहाँ पे निकल जाता है, ठीक है। तो इस तरीके का मूवमेंट आपको जब भी मिलता है मार्केट के अंदर तो आप जो है इस तरीके का मूवमेंट आप ईजिली कैच कर सकते हो। बस आपको सिंपल प्राइस एक्शन आना चाहिए, थोड़ी थोड़ी चीज़ें आपको ये समझ में आनी चाहिए कि किस तरीके से यहाँ पे वॉल्यूम आप नीचे देखो तो वॉल्यूम में आप देखोगे तो यहाँ पे आपको सिंपली नजर आ रहा है कि यहाँ पे मार्केट के अंदर स्ट्रेंथ है, ठीक है, यानी कि मार्केट के अंदर जान है। तो मैं जितने भी ट्रेडर्स हैं उनको यही सब चीज़ें बोलता हूँ कि आप जो है प्राइस एक्शन के ऊपर काम करो। प्राइस एक्शन ही आपको जो है ऐसी चीज़ है जो कि आपको जो है मार्केट से पैसे बना के दे सकता है, ठीक है। तो हमारा जो पहला कॉन्सेप्ट था वो ये था कि मार्केट जब भी आपको इस तरीके का डाउनफॉल अगर मिलता है, ठीक है, तो इस तरीके के कैंडल आपको मिलती है जिसके अंदर आपको जो है प्रेशर ज़्यादा मिलेगा, ठीक है। ये जो वीक है, ठीक है, इस तरीके की वीक आपको देखने को मिलेगी जिसके अंदर आपको प्रेशर ज़्यादा मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे बाइंग प्रेशर ज़्यादा था, बाउंस बैक हुआ और उसके बाद में मार्केट जो है यहाँ पे हमने इस जोन का यूज किया, ठीक है। ये वाली जो लाइन है इसका हमने यूज किया, ये हमारा फर्स्ट टारगेट था। उसके ऊपर अगर सस्टेन होता है, ठीक है, यहाँ पे सस्टेन हुआ है जैसे कि इसके ऊपर सस्टेन होता है और उसके बाद में कल, ठीक है, उससे अगले दिन जब मार्केट क्लोज हुआ था तो इस तरीके के जो यहाँ पे एक लाइन बनी थी जो मैंने ट्रेंड लाइन ड्रॉ करा था, ठीक है। मैंने बोला था कि इस ट्रेंड लाइन के ऊपर से मार्केट अगर क्लोज होता है तो मार्केट जो है ऊपर यहाँ से जा सकता है, अगर यहाँ से नीचे चला जाता है, ठीक है, ये वाला जो जोन है इसके नीचे अगर चला जाता है तो मार्केट जो है डाउन साइड मूवमेंट कर सकता है, ठीक है। तो इस कंप्लीट वीडियो के अंदर मैंने ये सब चीज़ें सिखाने की कोशिश करी है। उम्मीद करता हूँ आपको ये सब चीज़ें सीखने को मिली होगी। बहुत कुछ मैंने इस वीडियो के अंदर आपको सिखाया है, ठीक है। तो मेन जो चीज़ होती है उसके अंदर आपको एसएल को ट्रेल करना होता है और थोड़ी जो चीज़ होती है वो होती है हमारी पेशेंस, ठीक है। पेशेंस आपको रखना जरूरी होता है कि मान लो कि ये वाली रेड कैंडल बनी और आपको क्या लगा कि मार्केट यहाँ से रिवर्स हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे रिवर्स हो भी सकता था, लेकिन थोड़ा सा रिस्क भी आपको जो है मार्केट के अंदर लेना चाहिए कभी कभी, वो अच्छा रहता है। मान लो कि अगर आप यहाँ पे थोड़ा सा रिस्क लेके इसके अंदर काम करते हैं तो आपको जो है इतना बड़ा मूवमेंट आप भी कैच कर सकते हैं, ठीक है। तो मार्केट के अंदर ऐसा कभी नहीं होता कि मार्केट डायरेक्ट ऊपर बढ़ता है, मार्केट के अंदर स्लोली थोड़ा थोड़ा मूवमेंट आता है और उसके बाद में क्या होता है कि मार्केट वहाँ से थोड़ा सा नीचे आता है, उसके बाद में थोड़ा सा वो ऊपर चला जाता है, ठीक है। तो करेक्शन करने आता है मार्केट। मार्केट के अंदर आपको पता होगा कि मार्केट जो है वेव फॉर्म के अंदर काम करता है, उसके अंदर एक इंपल्सिव वेव होती है जो कि ऊपर लेके जाती है, उसके बाद में नीचे आता है, ठीक है, जिसको हम रिट्रेसमेंट भी बोलते हैं, जिसको बोला जाता है करेक्टिव वेव, या फिर वो मार्केट में करेक्शन करने आता है, ठीक है। तो उससे हमको डरना नहीं चाहिए और हमको एसएल जो है अच्छी तरीके से ट्रेल करना आना चाहिए। अगर आपको एसएल ट्रेल के ऊपर एक कंप्लीट वीडियो चाहिए तो मेरे को जो है यहाँ पे कमेंट में बोल सकते हो कि हमको एसएल ट्रेल के ऊपर वीडियो चाहिए। बाकी आप प्राइस एक्शन के ऊपर काम करो और प्राइस एक्शन ही आपको जो है मार्केट से पैसे बना के दे सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं नई वीडियो के अंदर और मैंने इस वीडियो के अंदर आपको बहुत कुछ सिखाने की कोशिश करी है। उम्मीद करता हूँ आपको सब कुछ सीखने को मिला होगा, ठीक है।